मैं वीडियो पुनः फिर वैसे स्टूडेंट्स के लिए मैं शूट करने जा रहा हूँ जो स्टूडेंट्स क्लास टेंथ में अपनी पढ़ाई सीबीएसई बोर्ड से कर रहे हैं। और आपको पता होना चाहिए कि आपके आने वाले इंग्लिश के एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस लिटरेचर पोर्शन से एक्सट्रैक्ट बेस्ड पूछे जाएंगे जो किसी चैप्टर किसी पोएम से रिलेटेड होंगे। और आपको पता होना चाहिए कि इस प्रकार के क्वेश्चन को बनाने से पहले दिए गए टेक्स्ट को आप गौर से पढ़ें और अभी भी आपके पास समय है और आप क्या करें कि ज़्यादा से ज़्यादा टेक्स्ट की अभी भी स्टडी करें कि ताकि दिए गए क्वेश्चन को आप आसानी से बना सकें। और इसमें आपके इस प्रकार के क्वेश्चंस दो रहेंगे और जो कि फाइव फाइव मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और दोनों क्वेश्चंस में दो दो क्वेश्चंस दिए जाएंगे, लेकिन आपको बनाने केवल एक ही हैं। तो अभी मैं इस वीडियो में पोएम पर बेस्ड ऑन कुछ क्वेश्चंस है जो एक्सट्रैक्ट पे बेस्ड ऑन है, उसकी चर्चा मैं भी इस वीडियो में करूंगा। यहाँ जो क्वेश्चन का भी इंस्ट्रक्शन आप देख रहे हैं कि attempt any one of two extracts given, इसमें दो क्वेश्चंस दिए जाएंगे आपके लिए, लेकिन आपको अटेम्प्ट केवल एक ही का करना है। और अभी मैं आपको इसमें एक ही क्वेश्चन आपको बताऊंगा जो कि वो पोएम बेस्ड ऑन होगा। My head is full of whispers, मेरा जो दिमाग है ये फुसफुसाहटों से भरा हुआ है। विस्पर मतलब फुसफुसाहट। Which tomorrow will be silent, जो कल चुप हो जाएंगी। लिसन सुनो, द ग्लास इज ब्रेकिंग, शीशा टूट रहा है। The trees are stumbling forward, पेड़ आगे बढ़ रहे हैं। वो भी कब? तो इनटू द नाइट, रात में। Winds rush to meet them, और हवाएं भी उनसे मिलने के लिए आगे बढ़ रही हैं। यहाँ देम जो वर्ड है वो ट्रीज के लिए यूज़ किया गया है। The moon is broken like a mirror, चांद एक शीशे की तरह टूटा हुआ आगे की ओर। Its pieces flash now in the crown of the tallest oak, इसके टुकड़े भी, ये जो मून है वो भी टूट जाता है जैसे मानो कि कोई मिरर हो। और इसके जो टुकड़े हैं वो भी क्या कर रहे हैं, तो लंबे बरगद जो टॉलेस्ट ओक है, ये लंबे बरगद के पेड़ से चमकते हुए आखिर दिखता हुआ प्रतीत होता है। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ जो दिए गए जो लाइंस हैं, ये लाइंस आपको एक एडिने रिच के द्वारा लिखित एक पोएम है द ट्रीज, आप अगर पढ़े होंगे फर्स्ट फ्लाइट की बुक में तो आपको याद आ रहा होगा। ये जो लाइंस है ये एडिने रिच के द्वारा लिखित पोएम से लिया गया है जो कि द ट्रीज है। आखिर ये कविता का नाम क्या हो गया, द ट्रीज, और इसके पोएट के नाम क्या हो गया, एडिने रिच, जो कि आपको पता होना चाहिए कि एडिने रिच जो है वो एक अमेरिकन पोएट थे, एसेइस्ट थे और फेमिनिस्ट भी थे। और जहाँ तक कि देखा जाए कि इनका जन्म सिक्सटीन मई 1929 को बाल्टीमोर मैरीलैंड यूएस में हुआ और इनका डेथ 27 मार्च 2012 को सांता क्रूज कैलिफोर्निया यूएस में हुआ।
अब यहाँ जो दिया गया जो क्वेश्चन है वो कहता है कि the above lines were written by, ऊपर की लाइंस जो दिए गए हैं ये किनके द्वारा लिखे गए थे? Robert Frost, John Berryman, Robin Klein, Adrienne Rich. नहीं, सिंपल सी बात है कि अभी आप ही कुछ ही देर पहले मैंने आपको बताया कि ये जो लाइंस है ये द ट्रीज कविता से लिया गया है और ये कविता एड्रिन रिच के द्वारा लिखा गया था। तो अभी आप देख रहे हैं क्या कि एड्रिन रिच सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी को ही आप सही आंसर माने। अब मैं ज़रा क्वेश्चन बात करूं कि, अ, क्वेश्चन नंबर टू की, the crown of the oak lies in its, कहता है कि ये जो ओक की जो क्राउन है इसकी किसमें लाइज करती हैं? Top most branch, roots, rich and tasty fruit, broad leaves. नहीं, टॉप मोस्ट ब्रांच सही आंसर इसका होगा। The winds are rushing to meet them, अभी देख रहे हैं कि यहाँ बोला जा रहा है कि हवाएं किससे मिलने को आगे बढ़ रही हैं। तो वहाँ जो आप देख रहे थे कि एक लाइन उसमें दिया गया था कि winds rush to meet them, मतलब क्या कि अभी मैंने कुछ ही देर पहले मैं आपको बताया कि वहाँ देम जो वर्ड है वो ट्रीज के लिए यूज़ किया गया है। तो यहाँ भी आप ऑप्शन के तौर पे देखें तो यहाँ option number C is the right answer of this question. तो इसलिए यहाँ ट्रीज को आप सही माने कि हवाएं पेड़ से मिलने के लिए आगे बढ़ रही हैं। Where are the pieces of the broken moon shining, आखिर ये जो द ब्रोकन मून शाइनिंग की जो पीसेज है ये कहाँ है? In the sky, in the forest, on the roof tree या on the top branches and leaves of the tallest oak. हाँ, सही आंसर वही है, कौन? तो option number D, on the top branches and leaves of the tallest oak. अब जरा सा मैं बात करूं कि क्वेश्चन नंबर फाइव की, कि find the word from the extract which means the same as sign. अब आपको इसमें दिए गए जो एक्सट्रैक्ट हैं इसमें सेम साइन का मतलब क्या होता है? आखिर जो इसमें देखेंगे तो साइन, साइन का भी मतलब होता है चमकना या चमक। नाउन के फॉर्म में अगर जाएगा तो चमक होगा, जब अगर वर्ब के फॉर्म में जाएगा तो चमकना होगा। तो उसी रूप से इसका सही जो एक कह सकते हैं कि सिनोनिम क्या होगा इस ऑप्शन में दिए गए के मुताबिक। तो यहाँ क्राउन, क्राउन को हम समझते हैं, क्राउन का मतलब मुकुट होता है और मुकुट का सेंस इससे किससे? सबसे ऊपर, नहीं सबसे ऊपर। तो यहाँ मिरर मतलब शीशा, आईना, और फ्लैश, फ्लैश मतलब चमक या चमकना। क्लियर। यहाँ जो वर्ब के फॉर्म में अगर आप यूज़ करते हैं तो इसका मतलब चमकना है। तो सही ऑप्शन के तौर पे आप सी नंबर को ही सही माने और सही आंसर आपका फ्लैश होगा। तो इस रूप से अभी आपने देखा कि इस वीडियो में मैं अभी वन से लेके और फिफ्थ की चर्चा मैंने किया, फाइव क्वेश्चन तक की। और ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करना ना भूलें और इसे शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा इसे देखकर कुछ सीख सके, समझ सके। Thanks a lot.